मीटी मीटी बातों से पेट भरता नहीं, सरकार जो करते हैं चलता नहीं, अब अब जो भी होगा सब सोचिये सरकार जी, हमको तो अब माल मिलेगा नहीं, लेकिन जो भी कीजिएगा सरकार जी, हमको पेट भरने का कोशिस कीजिएगा प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने देश के 80 करोण गरीब लोगों को दिवाली का तौफा देते हुए प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्न योजना को 5 साल के लिए बढ़ाने का एलान किया है इस योजना के तहट करोणों करीब लोगों को सरकार की ओर से मुफ्त में हर महिने राशन मुहया कराया जाता है भागलपूर में राशन लेने के लिए पीडियेस दुकान पर पहुंचे लाभुकों ने पीएम मोदी के इस कदम की सराहना करते हुए पीएम को धनेवाद तो दिया लेकिन साथ ही नाराजगी भी जाहिर की महिलाओं ने सरकार से नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि जितना राशन उन लोगों को मिलता है वो परियाप नहीं है राशन की मात्रा प्रतिवक्ति के हिसाब से बढ़नी चाहिए महिने में केवल एक किलो गेहूं से कैसे गुजारा होगा तो इसका होता है पिर्लान मंत्री ने पाँ साल के लिए मुफ्तमे रासन कैसे देखते हैं कि वह तो बहुत अच्छा किये हैं ओ ठेंकी धन्यवाद देते हैं मोधी जी आपको लेकिन एक आदमी तार्फ किलो जेहूं बढाई हैं एक आदमी पांच किलो जेहूं बढाई हम ल विश्मा सेब्सक्राइब कुछ कोभवा सेडसना यद्लियों गर्पण कुछ कगई देए पंस कलीके बड़ा हे रासनात कुछ मिंद्या पहसे दिफते हैं कि यह हुगा भी कनले देते हैं है कि ठीक है बढ़ा दिये बहुत अच्छा है और यही है रिक्वेस्ट की एक आदमी पर जो एक किलो देते हैं उससे पेट नहीं भरता है उसके लिए जो है कुछ मोदी जी अपना अथी करें जो कि हम लोग को पेट भरे कम पांच किलो एक आदमी पर भी दें तो गहुं क्या अपको यहां ऐससे कि नहीं पाँते हैं आप तक क्या रही है और नोग को मुफ्थ में राशन गरीव लोगों को बढ़ा दिया है कैसे देखते हैं इसके लिएा आप औरहते सफिए तक क्या एक किलो घृय ओने को ने लिक को मिलता है एक डोन PD को लोगों को सोचना है हम लोगों को बहुँ कुछ सरकार के तरफ से नहीं मिलता है और हम लोग का जो운भी है वह एक मेना दो मेना पीछे ही है हमलोग भी है, हम लोग दुकान भी भारा पे चलाते है हम लोग दो-तीन आज्मी हमें खटते भी हम लोग को नnal पैसा करके मिलता है जनता राशन के मात्रा बढ़ाने की मांग कर रही है तो वहीं डीलरों का कहना है कि उन्हें सरकार की ओर से कोई लाभ नहीं मिलता ऐसे में वो लोग 1 दिसंबर से हरताल पर जाने की घोशना भी कर चुके हैं अब सरकार इन मांगों पर कब और कितना ध्यान देती है ये तो आने वाले दिनों में ही पता चल पाएगा